है किसे हैं है आप सब आज कि है आज के वीडियो में हम बात करेंगे पपीता के बारे में प्रेजिया safer का चलम या नहीं खाना चाहिए है वीडियो अगर है चैनल पर नए हे तो में चैनल को सबस्क्राइब करें और ουμεल चैनल को जब प्रेस कर दें फिसकेंपर कि धकी हमारे हर नए वीडियो की नू Dennis कि अपको मिलती रहें और फूंति वाल तो को नाइक करदें पre कोई सवाल हो से टब connection यृष।98 करते हैं आज की वीडियो में हम बताएंगे आपको प्रेगनेंसी के टाइम पपीता खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए क्योंकि बहुत सारी यसी धरनाए हैं कि पपीता खाना से प्रेगनेंसी अबाउट हो जाती है प्रेगनेंसी के दोरान पपीता नुक्सान करता है तो इसलिए पूरी कोशिश कीजिए कच्चा पपीता ना खाए क्योंकि कच्चा पपीता में कुछ ऐसे घटक होते हैं जिसकी वज़ा से प्रेग्नेंसी अबॉर्ट हो जाती है वहीं आप अगर पका हुआ पपीता खाते हैं तो पका हुआ पपीते में विटामिन सी मिलता है पका हुआ पपीता खाने से प्रेग्नेंसी अबॉर्ट नहीं होती अक्सर देखा गया है जिनको बच्चा नहीं चाहिए होता है वो पपीता खाते हैं जितना इतना पपीता खात से बच्चा बोर नहीं होता प्रेग्नेंसी के दौरान आपको पैपिता खाना चाहिए जो पपाउआ प्पता वह खाना चाहिए वस्ते से केलस्थ in बितामिन और पानी की कमी पूरी होती dzisiaj है प्रिक्णेंसी में पका ओपीता बहुत फैदिमंद होता है इस बात का ध्यान लखें कि कच्छा पपीदा बिलकुल ना खाए उस दवरान कि कच्छा पपीता खाने से स्टोने पनेज अब ऑट होने और वीडियो को लाइक कर दें थैंक यू